बचपन में एक टाइम ऐसा भी आता है जब आधा दिन Mills and Boons type love stories और आधा दिन उसके बारे में सोच सोच कर ब्लश करने में निकल जाता है। वेल, अब जिस फिल्म की हॉलीवुड पाठशाला मैं लगाने आ चुकी हूँ वो फिल्म जो है वो आपको आपके बचपन के love realisation, chocolate pastries, heart वाले बलून और सॉफ्ट टॉयज की याद ज़रूर दिला देगा। वेल, मौसम है, माहौल है और netflix पर ये Christmas special mushy romantic film भी रिलीज हो चुकी है जिसका नाम है A California Christmas. तो इस फिल्म के मीठे मीठे से वीडियो एक्सप्लेनर के साथ मैं आ गई हूँ प्राची आपके लिए What's up Bollywood पर। जोसेफ वैन एस्टन, जो कि वैन एस्टन नाम की कंपनी के इकलौते वारिस हैं, अमीर, यंग, हैंडसम और प्ले बॉय टाइप का लड़का जो कि लड़कियों को, अपनी गर्लफ्रेंड्स को अपनी गाड़ी या अपने कपड़ों की तरह बदलता फिरता है। पिता बचपन में ही चल बसे और इस वक्त उसकी कंपनी वैन एस्टन की मालकिन है उसकी अपनी माँ। अब जोसेफ की माँ उसके हाथों एक काम सौंपती है, उसे भेजती है California के एक छोटे से रैंच यानी कि एनिमल फार्म में, जहां पर जाकर उसे पैसे देकर सबको मनाकर रैंच के मालिक वगैरह को उनसे रैंच खरीद लेना है, जो कि बाद में तब्दील किया जाएगा उनकी कंपनी के वेयर हाउस में। लेकिन इस रैंच की मालकिन जो है वो अपने रैंच को बेचने के लिए किसी भी कीमत पर तैयार नहीं है और ये काम जल्दी करना है Christmas से पहले, और Christmas को है सिर्फ दो हफ्ता। अब जोसेफ क्या और कैसे करेगा, आगे सुनिए। जोसेफ रैंच को खरीदने का प्लान बनाए इससे पहले ही उसको एक अपॉर्चुनिटी मिल जाती है। California के रास्ते में गाड़ी में उसके ऊपर कॉफी गिर जाती है। अब ड्राइवर उसे अपने कपड़े दे देता है और उस कपड़े को पहनकर जब वो रैंच पर जाता है तो वहां की मालकिन यंग एंड ब्यूटीफुल और बहुत ही स्ट्रांग और मेहनती कैली को लगता है कि ये जो है ये मैनी नाम का ranch hand है जो कि उस दिन वहां पर आने वाला था। ranch hand का मतलब है कि रैंच पर हाथ बटाने वाला आदमी। अब यहाँ पर अपने आप अपॉर्चुनिटी जोसेफ के लिए बन जाती है। वो मैनी का भेस बदल लेता है, खुद को ranch hand बताता है और ये सोचता है कि वो कैली को पटा कर उसको परसुएड करेगा कि वो इस रैंच को बेच दे और बाद में इस रैंच को खरीद कर अपनी मम्मी के पास वो चला जाएगा। कैली के पापा और उसके फियांसे कार एक्सीडेंट में एक साथ तीन साल पहले गुजर चुके होते हैं। उसकी माँ कैंसर के लास्ट स्टेज पर होती है और वो अपनी छोटी बहन के साथ में पूरे रैंच को अकेले ही बड़ी हिम्मत से संभाल रही होती है और अपने माँ का इलाज भी करवा रही होती है। सर के ऊपर बहुत सारा उधार चढ़ा हुआ है, लेकिन वो रैंच को किसी भी कीमत पर बेचना नहीं चाहती है क्योंकि इस रैंच के साथ उसके बचपन और उसके माता पिता की यादें जुड़ी हुई होती हैं।
धीरे धीरे कैली जोसेफ के और जोसेफ कैली के बहुत करीब आ जाते हैं। जोसेफ अब कैली के रैंच को खरीदने से ज़्यादा उसमें इंटरेस्टेड होता है, लेकिन उस तरह से नहीं जैसे वो बाकी लड़कियों में इंटरेस्टेड होता है। वो उससे सीरियसली प्यार करने लगता है। जब भी वो कैली को अपनी असलियत बताने के लिए जाता है, वो लोग इतने करीब आ जाते हैं, देन दे स्टार्ट किसिंग। और एक रात को उसने मन बना लिया होता है कि वो कैली को सब कुछ बता देगा, लेकिन वो लोग इतने करीब आ चुके होते हैं कि वो एक रात साथ बिता लेते हैं। अब अगले दिन बहुत बड़ा सरप्राइज मिलता है कैली को भी और जोसेफ को भी, क्योंकि उसकी माँ अपने सेक्रेटरी, ड्राइवर, बैंक मैनेजर, पूरे ऑफिस के लोगों के साथ में कैली के घर पर सुबह सुबह नॉक करती है, उसके घर में आती है और रैंच को खरीदने की बात करती है। और इसी के साथ जोसेफ का भांडा भी फूट जाता है कि उसकी असली पहचान ये है कि वो वैन एस्टन कंपनी का असल में मैनेजिंग डायरेक्टर है, यानी मैनेजिंग पार्टनर है। अब ये सब चीज़ कैली को बहुत ज़्यादा धक्का देती है और वो सोचती है कि जोसेफ ने उसे धोखा दिया है और उसका इस्तेमाल किया है। अब यहाँ पर जोसेफ का मोटो बदल जाता है। अब वो कैली का रैंच खरीदने नहीं, अब उस रैंच को खरीदने से बचाने के लिए काम करता है। लेकिन कैली उसकी एक भी बात सुनने को तैयार नहीं है। वहीं साथ साथ में जोसेफ जो है वो अपने ड्राइवर लियो के साथ मिलकर कैली के दराज में पड़ी पुरानी, बहुत सालों पुरानी उसके दादाजी के ज़माने की जो वाइन्स हैं उनकी टेस्टिंग करवाता है, उसकी वाइनरी की टेस्टिंग करवाता है और कैली की मदद करने के लिए, ताकि वो पैसे रेज कर पाए अपने रैंच को बचाने के लिए, वो इन टेस्टर्स के ज़रिए उसके रैंच को लीज पर उठवा लेता है और उसके बहुत सारी वाइन्स जो है वो बहुत महंगे में बिकती है, क्योंकि वो अट्ठारह एटीन हंड्रेड्स के टाइम की वाइन होती है जो कि बहुत ज़्यादा रेयर है। अब कैली अपने रैंच को बचा लेती है और इसी के साथ में जोसेफ अपने दिल की बात कैली से कह पाता है। जोसेफ न सिर्फ उसके साथ रहता है उसके रैंच पर, बल्कि वो उसे अपना भी लेता है, अपनी लाइफ में भी ले लेता है और जैसे कि हर एक मशी मशी लव स्टोरी में होता है, एंड में they live happily ever after. और फिल्म का अंत होता है एक किस के साथ। तो ये फिल्म एक परफेक्ट Christmas मूवी है, या कि सो समझ लें कि एक वैलेंटाइन स्पेशल मूवी भी हो सकती है। इस फिल्म में कुछ भी नया नहीं है जो कि आप हर एक लव स्टोरी में सुनते हैं। आपको पता चल जाता है कि एंड में तो हीरो हीरोइन को पास में साथ में आना ही है। No surprises, no twist, no turns, just smile and keep watching the movie. Well, अगर आपको ये फिल्म ना भी देखने का मौका मिले तो आपको तो ये फिल्म मैंने यहाँ पर दिखा ही दी है। तो हॉलीवुड पाठशाला अब हम ख़त्म करते हैं। क्लास को डिसमिस करने के पहले आप ज़रा इस वीडियो को लाइक तो कीजिए, शेयर तो कीजिए, सब्सक्राइब तो कीजिए। अगली हॉलीवुड पाठशाला लेकर मैं यानी कि प्राची हाजिर होंगी एक बार फिर से आपके सामने। Bye bye.